अमेरिकी राष्ट्रपति donald trump ने कोरोना वायरस महामारी पर दिए अपने जवाब का बचाव किया है। ट्रंप ने इसे चीन की गलती बताते हुए कहा कि उन्हें अभूतपूर्व काम करने के लिए गवर्नरों से प्रशंसा मिली है। दरअसल अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के पहले प्रेसिडेंशियल डिबेट में डेमोक्रेटिक राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार joe biden ने कोरोना वायरस महामारी के लिए ट्रंप की प्रतिक्रिया की आलोचना की। उन्होंने कहा कि राष्ट्रपति के पास कोई योजना नहीं है और उन्होंने संकट को कम करके पेश किया। इस पर ट्रंप ने कहा ट्रंप ने कहा कि आप नहीं जानते हैं कि भारत, चीन और रूस में कितने लोग मारे गए हैं। भारत, चीन और रूस ने मृतकों की संख्या छिपा रखी है। इस पर joe biden ने कहा कि सबको पता है कि ट्रंप झूठे हैं। ट्रंप ने कहा कि अगर बिडेन उनकी जगह होते तो अमेरिका में महामारी से दो करोड़ लोगों की मौत हो जाती। इस पर बिडेन ने कहा कि सबको पता है कि ट्रंप झूठे हैं। दरअसल अमेरिका में नया राष्ट्रपति कौन होगा, इस फैसले से ठीक पैंतीस दिन पहले वॉशिंगटन में वर्तमान राष्ट्रपति donald trump और डेमोक्रेटिक उम्मीदवार joe biden के बीच प्रेसिडेंशियल डिबेट चल रही थी। दोनों ही पूरी दुनिया के सामने अमेरिका के भविष्य को लेकर अपनी सोच रख रहे हैं। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।